हाथ्रस जिले में गणेश चतुर्थी के उपलक्ष में अयुजीत गणेश प्रतिमाओं के विसर्जन के दोरान शहर में भव्य शोभाई यात्राएं तेखने को मिली। भक्तों ने गाजेबाजे के साथ अपनी प्रतिमाओं का विसर्जन किया और पूरे शेहर में भक्ति का माहौल बन गया। गणेश चतुर्थी के दिन गणेश्ची की प्रतिमाएं घरों और मंदिरों में स्थापित की गई थी। अब विसर्जन की प्रक्रिया के तहट भक्तों ने विविन इस्थानों से शोभा यात्राएं निकाली। ये शोभा यात्राएं शेहर के विविन वाजारों से होते हुए अलीगर रोड इस्थित नहर पर पहुँची जहां प्रतिमाओं का विसर्जन किया गया। बक्त भजन की इतन करते हुए यात्रा के साथ चल रहे थे और कंडपती पपा मोलिया की जैकारों से पूरा माहौल को जैमान था मैलाएं भी इस भक्ति के माहौल में शामिल हुई और नाचते काते हुए यात्रा का हिस्सा बनी इस दोरान जमकर गुलाल उड़ाया गया और वातावरन में उस्सव की मिठास खुल गई विसर्जन से पहले बक्तों ने पूझा अर्चना की और विविन इस्थानों पर उनकी शोभायात्राओं का स्वागत भी किया गया भक्तों ने फूलों की वशा की और एक दूसरे के साथ मिलकर आनंदित हुए पूरा शहर भक्ती के रंग में रगा हुआ नजराया इस प्रकार कनीश विसर्जन के दिन हातरस में धार्मी कुझसा और भक्ती का संगम देखने को मिला